नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित और आप देख रहे हैं बीग्रो म्यूजिक सीरीज। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई वीडियो लेके आया हूं जिसमें मैं आप लोगों को तीन सबवूफर ये दिखाने वाला हूं। जैसे कि काफ़ी सारे भाइयों को जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है कि वो सबवूफर ले रहे हैं लेकिन वो बिना सोचे समझे चीज़ों को ले लेते हैं और फिर बाद में पछताते हैं। तो उन लोगों के लिए स्पेशली वीडियो है जिन लोगों को अपने साउंड से साउंड से सेटिस्फेक्शन मिली हुई है, जिन्होंने सिस्टम लगा रखा है, उन लोगों के लिए ये वीडियो नहीं है। जिनको समझ नहीं आ रहा कि हमें लेना क्या है, जिनको ये समझ नहीं आ रहा कि हमने गाड़ी में क्या लगवा लिया और हमें लगवाना क्या था, तो ये सब वीडियो उन लोगों के लिए है। और जो लोग अपने घर पे सेटअप करने की सोच रहे हैं या कुछ लोग अपने ट्रैक्टर पे लगाने की सोच रहे हैं, अपने ऑटो रिक्शा में लगाने की सोच रहे हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो है पूरी की पूरी। और वीडियो को बिना स्किप किए अच्छे तरीके से सुनना, अगर जो बीच से आप निकालोगे तो ये वीडियो आप लोगों को समझ में आने वाली नहीं है, क्योंकि मैं थोड़ा सा दो तीन पॉइंट इसके अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा और वो आप लोगों को समझने हैं कि वो क्यों ज़रूरी है आप लोगों के लिए समझना, अगर आप एक अच्छा म्यूज़िक सिस्टम बनाना चाहते हो। बिकॉज़ मैं आप लोगों को एक चीज़ साफ-साफ बता देता हूँ, बहुत कम लोग हैं, बहुत ही कम लोग हैं जो आप लोगों को कोई सिस्टम देने से पहले आप लोगों को समझाएंगे कि हाँ भाई आप लोगों को ये सिस्टम लेना है। वो आप लोगों को नहीं समझाएंगे, उनको सिर्फ अपने पैसे से मतलब होगा कि मुझे पैसा मिल रहा है, मेरे लिए काफ़ी है। वो आपके ऊपर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे चीज़ को समझाने का। बहुत कम लोग हैं मेरी जान पहचान में तो। तो इसीलिए मैं आप लोगों को ये चीज़ अब बताऊंगा कि भाई आप लोगों को क्या चीज़ लेनी चाहिए, क्या चीज़ नहीं लेनी चाहिए। तो अगर जो हम स्टार्टिंग करते हैं वीडियो की, अगर जो हम बात करें कि मेरी ही अगर जो कोई बात करे तो आप आ, पूछते हैं कि आपको कौन सा अच्छा लगता है, तो उस चीज़ में मैं आप लोगों को ये बता दूं कि जो सबसे छोटा सा वूफर रखा हुआ है ना आप लोगों के सामने, मुझे वो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है। अब आप लोग कहोगे कि भाई इतने बड़े-बड़े, इतने अच्छे-अच्छे दिखने वाले सबवूफर यहाँ पे रखे हुए हैं, तो आप इनको अच्छा नहीं बता रहे और इसको अच्छा बता रहे हो। देखो मैंने इनको गलत नहीं बोला कि ये सबवूफर गलत है, लेकिन मेरी एक रिक्वायरमेंट है, उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से मुझे ये सबवूफर अच्छा लगता है। अब वो कैसे अच्छा लगता है वो मैं आप लोगों को समझा देता हूँ। जो हमारा सबसे छोटा सबवूफर रखा हुआ है, इसको बोलते हैं हम S Q L, S Q L बोलते हैं हम इसको, जो कि हमारे हर एक टाइप के म्यूज़िक, जितने भी हम टाइप के म्यूज़िक सुनते हैं, ये सब में चल जाता है। पावर इसकी कम होती है, इनके बजाय इसकी पावर बहुत कम है, ना के बराबर है, लेकिन ये इनसे अच्छा बच जाता है। वो इसलिए बच जाता है क्योंकि अब अच्छा इसलिए इसको हम बोल रहे हैं क्योंकि ये हर एक टाइप के song, Hindi, Punjabi, English, classic, जैसे मर्जी आप इसके अंदर सुन लो, ये सब कुछ निकाल के आपको दे देता है।
इसलिए मुझे ये अच्छा लगता है। और अगर जो हम पावर की बात करें तो पावर में इनसे कम है, तो इनसे कम ही बजेगा। अब इसका क्या जुगाड़ होगा? इसका जुगाड़ ये है, जहां हमें एक लगाना था वहां हम दो लगाएंगे, जहां हमें दो लगाने थे वहां हम तीन लगाएंगे, जहां हमें तीन लगाने थे वहां हम चार लगा लेंगे। बस ये है कि थोड़ी स्पेस की प्रॉब्लम होगी, बस ये चीज़ होती है। उसके बाद अब ये आप लोगों ने देख लिया कि सबसे छोटा सबवूफर जो है वो अच्छा बजता है। इसका मतलब ये नहीं कि ये अच्छे नहीं बजते, इनके बारे में भी मैं आप लोगों को अभी बता दूंगा कि ये किस टाइप के बजते हैं। तो ये जो छोटे वाला सबवूफर है ये नॉर्मल लोगों की रिक्वायरमेंट के लिए है जिनका बजट कम है और जो एक डिसेंट सा म्यूज़िक सुनना चाहते हैं। हल्का फुल्का गाड़ी से भी बाहर जाएगा, हल्का फुल्का घर से भी बाहर जाएगा, पता लगेगा सबको कि हाँ भाई बंदे की गाड़ी में एक अच्छा म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है। ये मैं सिर्फ छोटे सबवूफर की बात बता रहा हूँ आपको। उसके बाद हमारा आता है सेंटर वाला सबवूफर जो रखा हुआ है एस पी एल सीरीज़ का। अब एस पी एल सीरीज़ में और इसमें क्या फ़र्क है, अब आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा तो काफ़ी बड़ा है उससे, सच्चाई में ये काफ़ी बड़ा है उससे, और तीन चार गुना ज़्यादा भारी भी है इससे, और सीधी सी बात है इसकी पावर भी ज़्यादा होगी, इसकी पावर भी ज़्यादा है तो ये उससे ज़्यादा बजेगा। लेकिन जो एस पी एल सीरीज़ होती है उनका मैं नॉर्मली सी अगर जो बात बताऊं, उनका वाइब्रेशन की तरफ ज़्यादा ध्यान रहता है, वो वाइब्रेशन पे बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हैं। अगर जो आपको वाइब्रेशन टाइप के सॉन्ग सुनने हैं, आप लोगों को सुनाना चाहते हैं कि हाँ भाई मेरी गाड़ी में बहुत अच्छा म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है, अगर जो उस टाइप का आप लोगों को सुनाना चाहते हो और सुनना चाहते हो तो आप लोगों के लिए सेंटर वाला सबवूफर बेस्ट है। उसके बाद बात करते हैं घर पे चलाना है इस सबवूफर को। अब घर पे चलाने के लिए भाई इसको आपको एम्पलीफायर लेना पड़ेगा हैवी, और हैवी एम्पलीफायर को चलाने के लिए आपको बैकअप चाहिए, तो वो भाई थोड़ा सा झंझट वाला काम रहता है, लेकिन फिर भी लोग इसको लगभग बजा लेते हैं घर पे। तो ये चीज़ मैंने आप लोगों को समझा दी। उसके बाद ये हमारा बड़ा सबवूफर जो आपके सामने रखा हुआ है, एसपीएल कंपटीशन लेवल जिसको हम बोल देते हैं, ये प्योर हमारा लो फ्रीक्वेंसी का सबवूफर होता है। ऐसा नहीं है लाउड नहीं निकलता, निकल जाता है, बट जितना ध्यान इसका लो की तरफ होता है, क्योंकि ये स्पेशली लो के लिए ही बनाए जाते हैं, जितना ध्यान लो की तरफ होता है उतना इसका म्यूजिकल की तरफ नहीं जाता। फिर उसके बाद ये ज़्यादा पावर का सबवूफर है, इसको आप कम पावर में अच्छा नहीं बजा सकते। इसको चलने के लिए भाई पूरी पावर चाहिए, भर के पावर चाहिए, तभी ये परफॉर्म करेगा कि हाँ भाई मैं कुछ हूँ।
अब ये सबवूफर उन लोगों के लिए है जिनको बिल्कुल ही गाड़ी को भी तोड़ना है और जिन लोग, जिनको लोगों को भी तोड़ना है। जिसके घर के आगे से निकल गए उसके घर को हिलाते हुए चले गए, ये उस टाइप की चीज़ है। अब लोग क्या कर रहे हैं, लेना उनको छोटे वाला सबवूफर है, अब लेके ये साइड वाला बैठ जाते हैं जो सबसे साइड में बड़ा सबवूफर है। अब उसमें क्या है, इसको चलाने में भी दिक्कत, पावर नहीं है आप लोगों के पास। उसके बाद इसको एक बड़ा एनक्लोजर चाहिए, वो नहीं आप रख सकते। तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम आप लोगों को फेस करनी पड़ती है इन सब चीज़ों में, क्योंकि वो चीज़ें फिर मुझे, मेरे पास आते हैं लोग और मुझे उनको समझानी पड़ती है। फिर वो ये बोलते हैं कि भाई उन्होंने तो ऐसा कुछ बताया नहीं, उन्होंने तो बोला कि ये अच्छा चलेगा, अच्छा चलेगा। भाई कोई नहीं बताएगा आप लोगों को, कोई भी नहीं बताएगा। उनके पैसे बन रहे हैं भाई, मान लो मेरे पैसे बनते हैं किसी चीज़ में, तो भाई मैं क्यों किसी चीज़ को बोल के अपनी चीज़ को कैंसिल करवाऊँ, सीधी सी बात है। तो ये चीज़ें आप लोगों को खुद समझनी होंगी कि भाई सबसे पहले चीज़ तो कोई भी चीज़ खरीदने से पहले ना उसके बारे में जान लो कि वो चीज़ है क्या, वो आपके हिसाब से है भी या नहीं है। वो जानना बहुत ज़रूरी है। कहीं से भी कोई भी चीज़ लेते हो तो सिर्फ सस्ते के चक्कर में मत रहो। मैं बार-बार एक चीज़ बोलता हूँ, वो सस्ता आपको बहुत तंग करता है, वो सस्ता आपको 3 गुना ज़्यादा पड़ता है। इससे ठीक तो 4 दिन रुक के कुछ अच्छी चीज़ ले लो तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। मैं आप लोगों को ये बार-बार समझाऊंगा। और मेन चीज़ है कि बंदा आपको कितना गाइड कर रहा है, किस चीज़ के बारे में किस हिसाब से बता रहा है, तो वो चीज़ें भी बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। सिर्फ चीज़ को लेके रख के फिर रख के सोचते रहो इसको मैं बजाऊं कैसे, ये तो कट मार रहा है, ये तो हीट हो रहा है, ये तो ऐसा हो रहा है, ये तो वैसा हो रहा है, ये अच्छा नहीं बज रहा। तो वो सब चीज़ें फेस करने से पहले चीज़ों को समझो कि आपको क्या चीज़ चाहिए, किस हिसाब से चाहिए, क्या आपका टेस्ट है और ये जो चीज़ आप लेने वाले हो ये आपके लिए सही भी है या नहीं है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को सोचनी होंगी। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक करना, बुरी लगे तो डिसलाइक करना। जो मेरे नए भाई हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए आप लोगों से अलविदा लेता हूँ। बाय बाय।